पाकिस्तान की हुंजा कम्यूनिटी खासियत ये है कि इसकी महिलाई 80 साल में भी 30-40 साल जैसी दिखाई देती है ये कम्यूनिटी उत्तरी पाकिस्तान की कराकोरम पहाडियों में हुंजा घाटी नाम से चर्चित जगह पर रहती है कहा जाता है कि इस community के लोग औस्तन 120 साल तक जिन्दा रहत हैड इन लोगों को नहीं होता cancer हुझा community के लोग physically और mentally बहुत strong होते हैं एक और इनकी औरते बुढ़ी होने पर भी जवान दिखती हैं वही इनके मर्द 90 साल में भी पीता बन सकते हैं इनकी lifestyle ही इनके लंबे जिवन क रहसे हैं ये लोग सुबह 5 बजे उठ जाते हैं ये लोग पैदल बहुत घुमते हैं कहा जाता है कि ये लोग दिन में केवल दो बार ही खाना खाते हैं पहली बार वो दिन में 12 बजे खाना खाते हैं और फिर रात को इनका खाना पूरी तरह नेचुरल होता है इसमें किसी तरह का केमिकल नहीं मिलाया जाता, इनका दूद, फल, मठन सब चीजे प्योर होती है, गार्डन में पेस्टिसाइड स्प्रे करना इस कम्यूनिटी में बैन है, ये खास तौर पर जव, बाजरा, कुट्टू और गेहू खाते हैं, इनके अलावा आलू, मटल, गाजर, शलजम दूद जैसी चीजे भी, ये बहुत खाते हैं, ये कम्यूनिटी मांस बहुत कम खाती, हैड किसी खास मौके पर ही मांस पकता है, लेकिन उसमें भी, पीस बहुत छोटे-छोटे होते हैं, इस तरह की लाइफ स्टाइल की वजह से, इन्हें कैंसर जैसी बिमारी कभी नहीं हो है, उह किए ऑन गान की और भी से, घूद महीं हो है है है, इस ररिवपला पती है कि आलकि यह से घूबती है, ये तरह कि fellow你看, भी कि वा है, से खाइब लेफ है।